तो फिजिक्स की प्रयोगों की जो श्रृंखला है उसके अंतर्गत आज हम आपके लिए ऑप्टिकल जो एक्सपेरिमेंट है वो लेकर आए हैं और उसमें आप जैसा ऑब्जेक्ट या उद्देश्य हमारा लिखा हुआ है to find focal length of a convex lens by plotting graph between U and V और between one upon U and one upon V. आप समझ ही गए होंगे कि U तथा V में ग्राफ खींचकर या एक बटे U और एक बटे V में ग्राफ खींचकर हमें किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करनी है। अब आप जानती हैं U क्या होती है भाई, उत्तल लेंस से वस्तु की दूरी या बिंब की दूरी, और V क्या होती है, उत्तल लेंस से प्रतिबिंब की दूरी। तो इन दोनों के बीच हमें ग्राफ खींचकर और उत्तल लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करना है। इसका मतलब सीधे सीधे सूत्र का प्रयोग हमें नहीं करना है, ग्राफ की विधि से हमें ये निकालना है। तो इसके लिए जो आवश्यक उपकरण होंगे उनकी ओर आप देख लीजिए। एपरेटस यूज्ड, इसमें an optical bench with three uprights, एक प्रकाशीय बेंच का प्रयोग करेंगे जिसमें तीन अपराइट्स, अपराइट्स का मतलब आप समझ रहे हैं कि भाई तीन ऐसे ऊपर होल्डर लगे होंगे जिसको हम होल्डर कह सकते हैं, जिनमें दो तो पिन लगाई जाएंगी, एक ऑब्जेक्ट पिन के रूप में कार्य करेगी अर्थात बिंब पिन जिसको हम बोलेंगे, और एक प्रतिबिंब पिन कहेंगे, क्योंकि बिंब पिन का उत्तल लेंस से उल्टा प्रतिबिंब बनेगा और उसकी सीध में हमें वो प्रतिबिंब लानी पड़ेगी, वो प्रतिबिंब की स्थिति होगी, तो ठीक है। और एक में लगाया जाएगा लेंस, तो थ्री अपराइट्स की हमें आवश्यकता होगी। इसके अलावा कन्वेक्स लेंस, जिस उत्तल लेंस की हमें फोकस दूरी ज्ञात करनी है वो जरूरत पड़ेगी विद होल्डर, क्योंकि होल्डर में ही वो लगाया जाएगा ऑप्टिकल बेंच में। टू ऑप्टिकल पिंस, इसके अलावा दो ऑप्टिकल पिंस, पिंस का मतलब ऐसी पिन होंगी जिसमें से एक को हम बिंब पिन के रूप में अर्थात ऑब्जेक्ट पिन के रूप में इस्तेमाल करेंगे तथा दूसरी को प्रतिबिंब पिन के रूप में हम इस्तेमाल करेंगे। चलो हम आपको दिखाई देते हैं कि ऑप्टिकल बेंच, ये पिन्स या होल्डर या अपराइट्स कैसे होते हैं। ध्यान से सुने, मैं आपसे एक बार और अनुरोध कर रहा हूं कि आप इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि आप शुरू से अंत तक इसमें प्रयुक्त उपकरणों के बारे में डिटेल से तब जब तक नहीं जानेंगे, इसकी प्रोसेस के बारे में पूरा डिटेल जब तक आप अध्ययन नहीं करेंगे तो प्रैक्टिकल को समझेंगे कैसे। प्रैक्टिकल कोई ऐसे नहीं कि आपको केवल इसमें से नकल मार के या थोड़ी सी सीख कर और आपको केवल नोटबुक में नोट करना है, आपको पूरा ध्यान से देखना है और उसमें सिद्धस्थ बनना है आपको, तभी आप अच्छी तरह से फिजिक्स समझ पाएंगे। तो चलिए अब मैं आपको उपकरणों को दिखा देता हूं और उनके बारे में विस्तार से बता देता हूं कि ये कैसे कैसे काम करते हैं और कैसे होते हैं।
यह प्रकाशीय बेंच है। इसका उपयोग गोलीय दर्पणों तथा लेंसों की फोकस दूरी ज्ञात करने में किया जाता है। इसमें सामान्यतः एक मीटर या डेढ़ मीटर लंबी धातु की दो छड़ें एक दूसरे के समांतर दो आधारों पर लगी होती हैं। इन छड़ों को प्रकाशीय बेंच की भुजा भी कहते हैं। प्रत्येक आधार के नीचे दो दो समतलकारी पेच भी लगे होते हैं। इन लेवलकारी पेचों का उपयोग इस प्रकाशीय बेंच को समतल करने में किया जाता है। इस प्रकाशीय बेंच के ऊपर तीन या चार अपराइट्स भी लगे होते हैं, जिन्हें स्टैंड कहते हैं। इन स्टैंडों का उपयोग बिंब पिन, प्रतिबिंब पिन तथा लेंस होल्डर के रूप में किया जाता है। ये अंदर से खोखले होते हैं। इनके अंदर पिनों को ऊपर या नीचे खिसकाकर इच्छित ऊंचाई पर पेचों की सहायता से कसा जा सकता है। इन सभी ऊर्ध्व स्टैंडों को जैसा आप देख रहे हैं, इस प्रकाशीय बेंच की लंबाई के अनुदिश आगे पीछे खिसकाया जा सकता है तथा कुछ स्लो मोशन स्क्रू की सहायता से बाएं दाएं भी इनको हम खिसका सकते हैं। मध्य का जो ऊर्ध्व स्टैंड होता है, इसका उपयोग हम लेंस होल्डर के रूप में करते हैं। जिस लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करनी होती है उसको लेंस होल्डर के मध्य में पेच की सहायता से कस दिया जाता है। इसके अलावा जो आप ये प्रकाशीय बेंच देख रहे हैं, इसमें से एक भुजा पर लंबाई के अनुदिश सेंटीमीटर और मिलीमीटर में एक पैमाना लगा होता है, जिसका उपयोग बिंब पिन, प्रतिबिंब पिन और लेंस की स्थिति को ज्ञात करने में किया जाता है। तो अब हम बात करते हैं इस प्रयोग में जो सूत्र या सिद्धांत या फॉर्मूला हम जो यूज करेंगे उसका। जैसा आपने उद्देश्य में देखा था कि मुख्य तो हमें U और V के बीच में ग्राफ बनाना है। आप समझ ही गए कि U क्या है, लेंस से वस्तु की दूरी, और V क्या है, प्रतिबिंब की दूरी। तो मैं इसको लिख देता हूं, according to lens formula U क्या हो, ऑब्जेक्ट या वस्तु की दूरी, और V प्रतिबिंब इमेज की दूरी, और F focal length फोकस दूरी हो। तो लेंस सूत्र से हम क्या कह सकते हैं भाई, हम जानते हैं लेंस सूत्र क्या है कि वन अपॉन एफ बराबर one upon V minus one upon U होता है। अब हम जानते हैं कि यू अर्थात ऑब्जेक्ट जो डिस्टेंस होती है प्रत्येक के लिए ऋणात्मक होती है, ठीक है, क्योंकि वे आपतित किरण के विपरीत दिशा में ही होती है हमेशा। तो यू नेगेटिव अगर हम लें तो चिन्ह प्रपाटी का उपयोग करके हम क्या कह सकते हैं कि यू नेगेटिव होता है, तो U is negative सो क्या लिख सकते हैं कि वन अपॉन एफ बराबर one upon V minus one upon U की जगह ये माइनस, ठीक है। तो अब ये क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, तब वन अपॉन एफ बराबर मैं क्या लिख सकता हूं, देखिए you we यहाँ एलसीएम ले लीजिए तो u प्लस we, तो f बराबर क्या हो जाएगा भाई इससे, तो f बराबर U V upon U plus V। इस फॉर्मूला का प्रयोग करके हम सीधे ही क्या निकाल सकते हैं भाई, इस उत्तल लेंस की फोकस दूरी निकाल सकते हैं। इससे हम सिद्ध करके भी देख लेंगे कि हमने जो u और v में ग्राफ बनाकर जो फोकस दूरी निकाली है वो सही है या गलत है। वैसे इसका उपयोग नहीं है। और ये फोकस दूरी किसमें निकलेगी भाई, इन सेंटीमीटर, ठीक है। ध्यान रखना इसमें यहां मैंने चिन्ह परपाटी का प्रयोग कर लिया है, इसलिए आप दोबारा से माइनस का प्रयोग ना करें। और वैसे भी Focal Length यहाँ कैसी आ रही है, पॉजिटिव, और हम जानते हैं उत्तल लेंस की फोकस दूरी कैसी होती है, धनात्मक ही होती है। अब मुद्दे की बात पर आते हैं कि u और v में ग्राफ कैसा होता है। तो देखिए मैं बता देता हूं, अगर u और v में ग्राफ खींचा जाए, एक्चुअल में तो क्या है, u नेगेटिव है, तो जैसे हम मानते हैं ना कि ये हमारा ग्राफ है भाई, ग्राफ पेपर का हिस्सा है, और ये प्लस एक्स और ये माइनस एक्स, इसी तरह y और ये माइनस वाई। अगर मैं u को लूँ x अक्ष पर तो देखिए u इधर आएगा तो ये u आ जाएगा, और v को अगर y अक्ष पर लिया जाए और एक ग्राफ खींचा जाए इस तरह से, क्योंकि भाई u नेगेटिव है इसलिए माइनस एक्स अक्ष पर आएगा और v पॉजिटिव होता है इसलिए पॉजिटिव y अक्ष पर आएगा। तो ये एक रेक्टेंगुलर हाइपर हाइपरबोला सॉरी अतिपरवलयाकार ग्राफ प्राप्त होता है। और देखिए उसकी आकृति ऐसी होगी इस तरह से, ठीक है। तो ये अतिपरवलयाकार है। अब हम क्या करेंगे, इस तरह का ग्राफ बनेगा, बिल्कुल हम प्रयोग करेंगे, फिर एक एक रीडिंग, पांचों रीडिंग निकाल के मैं आपको बताऊंगा, फिर ग्राफ खींचकर बताऊंगा और फिर ग्राफ की मदद से आपको फोकस दूरी भी निकाल के बताऊंगा। आपको पूरा वीडियो देखना है, तभी तो मैंने कहा था। तो देखिए इस तरह से अतिपरवलयाकार एक ग्राफ बनेगा। अब हम क्या करेंगे, इस मूल बिंदु से इस ग्राफ पर 45 डिग्री का कोण बनाते हुए एक रेखा खींचेंगे, ठीक है। ये 45 डिग्री का कोण बनाते हुए एक मैंने रेखा खींच दी, ये 45 एक्स अक्ष के साथ 45 डिग्री का, सीधी सी बात है वाई अक्ष से भी वो 45 डिग्री का ही कोण बनाएगी। तो जहां ये रेखा इस ग्राफ को प्रतिच्छेद करेगी तो इस बिंदु के जो निर्देशांक होंगे वो माइनस टू एफ और टू एफ होंगे। बात आई समझ में? अर्थात इस बिंदु से अगर मैं एक्स अक्ष पर लंब डालूं और वाई अक्ष पर लंब डालूं, अगर ये बिंदु ये तो मूल बिंदु को O से व्यक्त करते ही हैं, ये बिंदु P हो, ये बिंदु Q हो, तो ध्यान रखना कि OP बराबर टू एफ होगा, इसी तरह OQ बराबर टू एफ होगा। तो हम क्या करेंगे, फोकस दूरी निकालने के लिए OP का आधा कर दें या OQ का आधा कर दें। तो देख लेंगे OP अर्थात इस बिंदु पर U का मान कितना है और उसका आधा क्या होगा, इस उत्तल लेंस की फोकस दूरी के बराबर होगा। बात आई ना समझ में? क्या करेंगे हम, एक उपयुक्त पैमाना, ध्यान रखना U और V में जब आप ग्राफ बनाएं तो आप उपयुक्त पैमाना लेंगे। उपयुक्त पैमाने से तात्पर्य समझ रहे हैं आप कि समान पैमाना, ऐसा नहीं हो कि भाई एक खाना बराबर मान U के लिए अलग मान लें और V के लिए अलग। तो ध्यान रखना समान पैमाना लेना है U और V में ग्राफ बनाने के लिए। उसके पश्चात जब ग्राफ बनाएंगे वो अर्धपरवलयाकार होना चाहिए, अगर नहीं है तो आपकी रीडिंग में कोई न कोई त्रुटि है। फिर हम मूल बिंदु से 45 डिग्री का कोण बांधते हुए एक रेखा खींचेंगे, जहां ये रेखा प्रच्छेद करेगी उस बिंदु के, जैसे ये बिंदु था ना, इस बिंदु के निर्देशांक क्या होंगे, माइनस टू एफ और टू एफ। ठीक है, ये माइनस टू एफ क्यों मैं बोल रहा हूं, क्योंकि u का मान नेगेटिव है। आप ऐसा भी सोच सकते हैं, देखिए ये तो मैंने इस हिसाब से बना दिया क्योंकि u नेगेटिव है, वैसे चिन्ह परिपाटी का प्रयोग करके हमने बता ही दिया है, तो आपको जरूरी नहीं है कि इस तरह से आप ग्राफ बनाएं, आप सीधे सीधे ऐसे भी बना सकते हैं कि जैसे ये ग्राफ है आपका, ये एक्स अक्ष है, ये वाई अक्ष है, ठीक है, तो आप यहाँ u ले लीजिए और y अक्ष पर, आ, सॉरी y अक्ष पर क्या ले लीजिए, v ले लीजिए, और इनमें जब ग्राफ बनाएंगे u और v में तो वो इस तरह से प्राप्त होगा। ठीक है, और फिर यहाँ से 45 डिग्री का कोण बनाते हुए एक रेखा जो खींचेंगे ये टू एफ और टू एफ होगा। ठीक है, फिर आप एक्स अक्ष पर लंब डाल दीजिए, एक वाई अक्ष पर लंब डाल दीजिए, ये पी बिंदु हो जाएगा, ये क्यू बिंदु और ये ओ, तो ओ पी और ओ क्यू ये दोनों ही किसके बराबर होंगे, टू पी टू एफ के, तो ओ पी बराबर ओ क्यू। फिर हम एफ निकालने के लिए ओ पी में दो का भाग दे दें या ओ क्यू में दो का भाग दे दें। इसी तरह आप, आप चाहें तो वन अपॉन यू और वन अपॉन वी ज्ञात करके एक्स अक्ष पर वन अपॉन यू को लेकर और वाई अक्ष पर वन अपॉन वी को लेकर भी ग्राफ बना सकते हैं। इन दोनों के बीच जो ग्राफ आएगा, देखिए इस तरह से, ये अगर एक्स अक्ष पर वन अपॉन यू लिया जाए और वाई अक्ष पर वन अपॉन वी लिया जाए तो इनके बीच जो ग्राफ आएगा इस तरह से एक स्ट्रेट लाइन आएगी। ठीक है, और ये अगर ओ बिंदु है, ये पी बिंदु है, तो ओ पी बराबर क्या है, किसको व्यक्त करेगा, वन अपॉन एफ को। इसी तरह अगर ये बिंदु क्यू है तो ओ क्यू, तो ओ पी बराबर ओ क्यू यहाँ वन अपॉन एफ को व्यक्त करेंगे। चलिए पहले मैं आपको रीडिंग निकालना बताता हूँ और फिर गणना, और गणना के पश्चात मैं ग्राफ बनाऊंगा और आपको बताऊंगा कि इनसे उत्तल लेंस की फोकस दूरी कैसे ज्ञात करते हैं।
मेरे हाथ में जो लेंस आपको दिखाई दे रहा है वो उत्तल लेंस है। ये किनारों से पतला और बीच में से मोटा होता है। इसको अपसारी लेंस के नाम से भी जाना जाता है। अपसारी लेंस इसको क्यों कहते हैं? क्योंकि इस प्रकाश किरणों को एक स्थान पर केंद्रित कर देता है, कन्वर्ज कर देता है, इस कारण इसको अपसारी लेंस कहा जाता है। तो इसकी अनुमानित फोकस दूरी ज्ञात करने के लिए इसको प्रकाश स्रोत के सम्मुख रखा जाता है, जिससे ये आपतित किरणों को एक स्थान पर केंद्रित करे। अब हम क्या करेंगे, इसको सूर्य के प्रकाश के सम्मुख हम रखेंगे तो ये सूर्य से आने वाली प्रकाश किरणों को एक स्थान पर केंद्रित करेगा, जहां उसका बिंदुवत प्रतिबिंब बनेगा। और फिर हम लेंस और उस बिंदुवत प्रतिबिंब के बीच की दूरी ज्ञात करके इसकी अनुमानित फोकस दूरी ज्ञात कर सकेंगे। तो मेरे साथ हैं भाई राजीव जी, जो जिनके हाथ में कागज है, और इसकी अनुमानित फोकस दूरी ज्ञात करने के लिए इसको सूर्य के सामने सामने रखा जा रहा है और सूर्य से आने वाली प्रकाश किरणों का एक बिंदुवत प्रतिबिंब प्राप्त किया जा रहा है। जैसे आप देख रहे होंगे कि आपको सफेद कागज पर एक बड़ा स्पॉट और धीरे धीरे देखिए ऊपर ले जाने पर बड़ा स्पॉट है और जैसे जैसे धीरे धीरे नजदीक लेके आ रहे हैं एक बारीक स्पॉट बन रहा है। अब बारीक स्पॉट और इस लेंस के बीच की दूरी को आ, भाई पीपी सर नाप के आपको दिखाएंगे। प्रेम प्रकाश जी, हाँ नाप कर दिखाना सर, ये कितना है बारीक स्पॉट और इसके बीच की दूरी?
चौदह चौदह पॉइंट पाँच।
तो इन्होंने जैसे नाप के बताया, स्केल को ढंग से पकड़ना सर और नाप के दोबारा से बता देना इसको कितनी दूरी है। तो देखिए ये जो दूरी है वो 14.5 सेंटीमीटर प्राप्त हुई है, अर्थात इस लेंस की जो अनुमानित फोकस दूरी है वो 14.5 सेंटीमीटर है। कैसे नापते हैं? सूर्य के प्रकाश के सम्मुख या किसी भी बल्ब के सामने इसको रखिए और उन प्रकाश किरणों का एक बारीक प्रतिबिंब प्राप्त कीजिए। फिर लेंस और उस बारीक प्रतिबिंब अर्थात स्पॉट के बीच की दूरी ज्ञात कर लीजिए स्केल की सहायता से, वो उस लेंस की अनुमानित फोकस दूरी होगी। तो जैसा आप देख रहे हैं इस लेंस की अनुमानित फोकस दूरी 14.5 सेंटीमीटर है।
प्रेक्षण लेने के लिए ध्यान रखें कि बिंब पिन और लेंस के बीच की जो दूरी है वो लेंस की अनुमानित फोकस दूरी से अधिक होनी चाहिए। जैसे यहाँ लेंस की अनुमानित फोकस दूरी लगभग 15 सेंटीमीटर थी, तो इनके बीच की दूरी को 20 सेंटीमीटर से अधिक रखें, क्योंकि अगर अनुमानित फोकस दूरी से इनके बीच की दूरी कम होगी तो बिंब पिन का जो प्रतिबिंब है वो अनंत पर बनेगा या आभासी बनेगा, जो स्पष्ट दिखाई नहीं देगा। तो इसके लिए सबसे पहले और एक बात और ध्यान रखें कि जो बिंब पिन है उसको एक स्थिर बिंदु पर इसको स्थिर कर देते हैं। जैसे मैं यहाँ इसको 20 सेंटीमीटर पर, बिंब पिन को 20 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थिर कर रहा हूं तथा
जो लेंस है उसको 42 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थिर कर रहा हूं, जिससे इनके बीच की दूरी लगभग 22 सेंटीमीटर रहे, अर्थात अनुमानित फोकस दूरी से अधिक रहे। तो अब मैंने बिंब को, बिंब पिन को स्थिर कर दिया है 20 पर और लेंस को स्थिर कर दिया है 42 पर।
जैसा देख रहे हैं इस लेंस के एक ओर एक स्टैंड में वस्तु पिन है, जबकि दूसरी ओर दूसरे स्टैंड में प्रतिबिंब पिन लगी हुई है। अब इनकी ऊंचाइयों को इस प्रकार व्यवस्थित करते हैं कि दोनों पिनों की नोक और लेंस के प्रकाश केंद्र एक ही तल में आ जाएं। अब मैं दूसरी तरफ से इस ऑब्जेक्ट पिन का प्रतिबिंब आपको दिखाने का प्रयास करता हूं। अब मैं कैमरे को दूसरी तरफ ले आया हूं और देखते हैं कि क्या बिंब पिन का उल्टा प्रतिबिंब दिखाई हमें दे रहा है या नहीं। तो देखिए, जैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, लेंस के अंदर बिंब पिन का उल्टा लटकता हुआ प्रतिबिंब आप देख पा रहे हैं। अब हम क्या करेंगे कि जो हमारी प्रकाशीय बेंच है, इसमें जो इमेज पिन लगी हुई है, इसको आगे पीछे खिसकाकर या बाएं दाएं खिसकाकर हम उस स्थिति में लाने का प्रयास करेंगे कि उल्टी लटकती हुई जो बिंब पिन थी उसकी नोक और प्रतिबिंब पिन की नोक एक दूसरे की बिल्कुल सीध में आ जाए, अर्थात इन दोनों की जो नोक है वो एक दूसरे को स्पर्श करने लग जाए। बिंब पिन और प्रतिबिंब पिन को आगे पीछे खिसकाने के लिए प्रकाशीय बेंच के नीचे स्क्रू लगा हुआ है, उनको लूज किया जा सकता है, जबकि बिंब पिन और प्रतिबिंब पिन को दाएं बाएं खिसकाने के लिए आपकी स्क्रीन के दाईं ओर इसमें स्लो मोशन स्क्रू लगे होते हैं। अब हम सावधानी पूर्वक आगे पीछे दाएं बाएं खिसकाकर ऐसी स्थिति लाते हैं कि बिंब पिन और प्रतिबिंब पिन की नोक एक दूसरे को स्पर्श करने लग जाएं। जैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, दोनों की टिपें अर्थात नोक एक दूसरे को स्पर्श कर रहे हैं।
इसके लिए आप ध्यान रखें कि लंबन दूर करने के लिए गर्दन को ऊपर नीचे और बाएं दाएं करके देख ले। अगर ये दोनों पिन एक दूसरे से हटती हुई दिखाई देती हैं तो पुनः प्रतिबिंब पिन को आगे पीछे करके इसको एडजस्ट कीजिए और ऐसी स्थिति में पहुंचाइए गर्दन को ऊपर नीचे या बाएं दाएं करने पर ये एक दूसरे से अलग ना हो। अब लेंस की स्थिति को परिवर्तित कीजिए और पुनः प्रेक्षण लेने का प्रयास कीजिए। तो अब मैं लेंस को बढ़ाकर 46 सेंटीमीटर पर कर रहा हूं। 4-4 सेंटीमीटर की दूरी से इसको विस्थापित कर देते हैं। तो अब ये 46 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थिर हो गया है। और अब पुनः ऑब्जेक्ट पिन और प्रतिबिंब पिन को एक दूसरे के लंबन लाने के लिए ऑब्जेक्ट जो पिन वो स्थिर है, लेकिन जो इमेज पिन है उसको आगे पीछे करते हैं और ऐसी स्थिति पे लाते हैं कि वो एक दूसरे से हटती हुई ना दिखाई दें। तो देखिए,
अब वो स्थिति आ गई है। तो इसकी रीडिंग देखने का प्रयास कीजिए। ये लगभग अठहत्तर पॉइंट पाँच है, अठहत्तर पॉइंट पाँच सेंटीमीटर दिखा रही है। और हम आपको दिखाते हैं कि ऑब्जेक्ट पिन और इमेज पिन क्या एक दूसरे के सीध में है। हाँ देखिए, ये दोनों एक दूसरे के सीध में। अगला प्रेक्षण लेने के लिए पुनः लेंस की स्थिति को परिवर्तित कीजिए, क्योंकि हम लेंस की स्थिति को 4-4 सेंटीमीटर की दूरी से परिवर्तित कर रहे हैं, इसलिए अब इसको 50 सेंटीमीटर की दूरी पर मैं स्थिर कर देता हूं। तो अब ये 50 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित कर दिया है और अब पुनः इमेज पिन को आगे पीछे ले जाकर और वो स्थिति लाने का प्रयास कीजिए जिससे इमेज पिन और ऑब्जेक्ट पिन एक दूसरे की सीध में दिखाई दें। तो अब ये स्थिति आ गई है। तो देखिए इसकी रीडिंग कितनी है, ध्यान रखें रीडिंग लेने के लिए इमेज पिन के जो होल्डर है उस पर एक मार्क लगा हुआ है। इसकी सीध में देखिए पिचहत्तर, छिहत्तर, सतहत्तर और ये सतहत्तर पॉइंट पांच सेंटीमीटर आपको दिखा रही है। तो इस समय जो इमेज पिन की रीडिंग है वो सतहत्तर पॉइंट पांच सेंटीमीटर है। स्थिति भी आप देख लीजिए कि दोनों एक दूसरे के लंबन की स्थिति में है या नहीं। तो देखिए आपको दोनों पिन एक दूसरे के लंबन की स्थिति में दिखाई दे रही हैं, जो एक दूसरे की जो टिप है एक दूसरे की टिप को स्पर्श करते हुए आप देख पा रहे होंगे चित्र में। तृतीय रीडिंग, चतुर्थ रीडिंग लेने के लिए अब मैं लेंस को 4 सेंटीमीटर और विस्थापित करता हूं और अब की बार इसको चौवन सेंटीमीटर की दूरी पर स्थिर कर रहा हूं। तो देखिए आ, ये चौवन सेंटीमीटर की दूरी पर स्थिर हो गया। और फिर अब मैं इमेज पिन को आगे पीछे करके और वो स्थिति प्राप्त करने का प्रयास करता हूं जहां ये एक दूसरे के लंबन की स्थिति में हो। ध्यान रखें पिन को ऊपर नीचे करने के लिए इसमें एक पेच लगा हुआ है जिससे हम इस पिन को ऊपर नीचे कर सकते हैं।
और अब ये स्थिति, हाँ स्थिति बन गई है। तो रीडिंग लेने का प्रयास कीजिए। तो देखते हैं ये कितनी स्थिति है, 79। और साथ साथ आप चेक भी कर लीजिए कि क्या ये दोनों इस स्थिति में एक दूसरे को स्पर्श कर रही हैं। इन दोनों की टिप आपको स्पर्श करती हुई दिखाई दे रही होंगी। अगली रीडिंग लेने के लिए आओ पुनः लेंस को विस्थापित कीजिए 4 सेंटीमीटर से और अब इसको कर देते हैं 58 सेंटीमीटर पर। देखिए 58 सेंटीमीटर पर लेंस की स्थिति आ गई है। और अब इसको इमेज पिन को आगे पीछे करके वो स्थिति प्राप्त कीजिए कि वो एक दूसरे के लंबन की स्थिति में दिखाई दें। और ये स्थिति अब अभी नहीं बनी है, क्योंकि गर्दन को ऊपर नीचे करके, गर्दन को ऊपर नीचे करके और बाएं दाएं करके वो स्थिति लाने का प्रयास करें कि ये एक दूसरे से अलग होती हुई ना दिखाई दें। अगर ये एक सीध में ना हो तो इनमें दो पेच लगे हुए हैं, इनकी सहायता से हम इनको बाएं दाएं खिसका सकते हैं। तो जैसे इसको मैं थोड़ा बाएं तरफ खिसका रहा हूं और अब ये स्थिति बन गई है कि ये दोनों इमेज पिन और ऑब्जेक्ट पिन अर्थात बिंब और प्रतिबिंब पिन एक दूसरे के लंबन की स्थिति में। तो देखिए आपको ये दोनों एक साथ एक सीध में स्पर्श करती हुई दिखाई दे रही हैं। और ये जो स्थिति बनी थी वो देखिए ध्यान से 81 सेंटीमीटर की स्थिति पे बनी है। इस प्रकार जो हम प्रेक्षण प्राप्त हुए थे इनको हम एक प्रेक्षण सारणी में नोट कर लेते हैं। ध्यान रखें कि लेंस और बिंब पिन के बीच की दूरी को u और लेंस तथा प्रतिबिंब पिन के बीच की दूरी को v से व्यक्त करते हैं। अब इन सभी की स्थिति को हम प्रेक्षण सारणी में नोट करके और फोकस दूरी ज्ञात करेंगे, फिर ग्राफ के द्वारा भी लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करेंगे।
तो अब देखिए ऑब्जर्वेशन, लेंस की अनुमानित फोकस दूरी जो हमने निकाली थी वो 14.5 सेंटीमीटर है। अब जो भी
प्रेक्षण प्राप्त हुए थे उनको मैंने इस प्रेक्षण सारणी में लिख लिया है। तो देखिए पहले यहाँ क्या है, पोजीशन ऑफ, अर्थात हमने स्थिति मानी है किसकी, पहली है ऑब्जेक्ट पिन की, अर्थात बिंब पिन की स्थिति जिसको मैं ए से व्यक्त कर रहा हूँ। और जैसा आपको याद होगा ऑब्जेक्ट पिन को मैंने कहाँ रखा था, पहले 20 पर रखा था, फिर मतलब स्थिर रखा था 20 सेंटीमीटर की दूरी पर। अब लेंस की स्थिति को मैंने बार बार 4-4 सेंटीमीटर की दूरी से बदला था, तो पहले 42 सेंटीमीटर की स्थिति पर रखा था, फिर 46, फिर 50, फिर 54 और अट्ठावन। और इन सब के लिए जो इमेज पिन की स्थिति आई थी, अर्थात प्रतिबिंब पिन की जो स्थिति आई थी, जिसको मैं बी से व्यक्त कर रहा हूं, और पहले प्रेक्षण के लिए तिरासी पॉइंट पाँच, दूसरे के लिए अठहत्तर पॉइंट पाँच, जैसा आप देख रहे हैं, इस तरह से प्रेक्षण प्राप्त हुए थे। अब देखिए हमें ग्राफ बनाने के लिए और फोकस दूरी ज्ञात करने के लिए केवल U और V की आवश्यकता होती है। और आप जानते हैं U क्या है, लेंस से बिंब पिन की दूरी, अर्थात वस्तु की दूरी। तो देखिए लेंस की स्थिति O पर है, बिंब पिन की स्थिति A पर है, तो O से अगर A को घटा दें तो क्या आ जाएगा हमारे पास, U, अर्थात लेंस से वस्तु की दूरी। हम जानते हैं उत्तल लेंस के लिए, किसी भी लेंस के लिए जो वस्तु की दूरी होती है वो ऋणात्मक होती है, तो मैंने ऋण का चिन्ह भी लगा दिया है। तो देखिए पहले प्रेक्षण के लिए 42 से अगर 20 घटाएं तो 22, इसी तरह 46 से 20 घटाएं तो 26, माइनस का चिन्ह आप मान ही ले लीजिए, 50 से 20 तो 30, चौवन से 20 घटाया 34, तो इस तरह से अट्ठावन से 20 और ये 38 आ गया। अब देखिए अगला है V, अर्थात लेंस से प्रतिबिंब की दूरी, अर्थात कहाँ इमेज बन रही है। तो उसके लिए आप जानते हैं, देखिए लेंस की स्थिति O है, O से व्यक्त कर रहे हैं, और प्रतिबिंब पिन की स्थिति को V से, तो O माइनस we. तो देखिए आप घटा लीजिए, तिरासी पॉइंट पाँच से बयालीस घटा लीजिए, तो फिर प्रथम प्रेक्षण के लिए जो वी प्राप्त हुआ है, अर्थात प्रतिबिंब की दूरी प्राप्त हुई है, वो इकतालीस पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। इसी तरह अठहत्तर पॉइंट पाँच से छियालीस तो बत्तीस पॉइंट पाँच है, सतहत्तर पॉइंट आठ से पचास गए तो सत्ताईस पॉइंट आठ, सेवेंटी नाइन सेंटीमीटर से चौवन घटाने पर पच्चीस सेंटीमीटर और इक्यासी से अट्ठावन घटाने पर, हाँ यहाँ इक्यासी पॉइंट पाँच था, सॉरी हाँ वो इक्यासी पॉइंट पाँच था, तो इक्यासी पॉइंट पाँच से अट्ठावन घटाने पर तेईस पॉइंट पाँच, ठीक है। अब हालांकि इसमें आवश्यकता नहीं थी, फिर भी हम प्रत्येक प्रेक्षण के लिए फोकस दूरी का मान सूत्र की सहायता से भी ज्ञात कर लेते हैं, जिससे हमारे जो ग्राफ से हम फोकस दूरी निकालेंगे उसकी टैली भी हो जाएगी कि हमारा जो ग्राफ से आया है वो कितना एक्यूरेट आया है। तो देखिए प्रथम प्रेक्षण के लिए, अर्थात for the first set of observation U का मान आप देख रहे हैं 22 प्राप्त हुआ है और V का मान 41.5 सेंटीमीटर प्राप्त हुआ था। तो F1 अर्थात जो पहले प्रेक्षण से फोकस दूरी में ज्ञात कर रहा हूं उसको F1 से व्यक्त कर रहा हूं मैं, ठीक है। तो F1 बराबर UV बटे U प्लस V। तो अब यहां माइनस का चिन्ह मत लगा देना, क्योंकि जो सूत्र प्राप्त हुआ है ना UV बटे U प्लस V, वो चिन्ह परपाटी का प्रयोग करके, अर्थात माइनस का चिन्ह मैं पहले ही प्रयुक्त कर चुका हूं, तब ये सूत्र प्राप्त हुआ था, ठीक है। तो अब आपको केवल इनके आंकिक मान ही लिखने हैं। तो देखिए u का मान है 22, तो गुणा v का मान कितना है 41.5 बटे 22 प्लस 41.5। अब देखिए शीघ्रता रहे और समय बचे, इसके लिए मैं अब कैलकुलेटर का प्रयोग कर लेता हूं। तो देखिए 22 गुणा इकतालीस पॉइंट पाँच, तो देखिए 22 मैं कहूँगा, देखिए जिसे आप देखते चले, 22 गुणा इकतालीस पॉइंट पाँच, तो ये आ गया देखिए 913, और 913 को डिवाइड करेंगे हम, इनको जोड़ लेते हैं तो ये हो जाएगा तिरसठ पॉइंट पाँच, तो भाग तिरसठ पॉइंट पाँच, तो ये आ गया चौदह दशमलव तीन सात सात। तो इसको लगभग लिख सकता हूँ मैं चौदह दशमलव तीन आठ सेंटीमीटर, और इसको मैं साथ में ही कहाँ लिख देता हूँ, पहले जो कॉलम है इसमें लिख देता हूँ, तो चौदह दशमलव तीन आठ सेंटीमीटर, ठीक है। अब इसी तरह मैं दूसरे प्रेक्षण के लिए भी निकाल सकता हूँ, तो एफ टू दूसरे से आप लिखना है कि for the second set of the observations U का मान कितना है, वी का मान हम शीघ्रता के लिए सीधे सीधे निकाल रहे हैं। तो देखिए दूसरे के लिए u का मान कितना है 26, तो देखिए 26 लिख देता हूं, गुणा v का मान कितना है बत्तीस पॉइंट पाँच बटे छब्बीस प्लस बत्तीस पॉइंट पाँच। तो देखिए इनका गुणा कर लेते हैं हम, इसको हटा देते हैं। देखिए तो 26 गुणा बत्तीस पॉइंट पाँच बराबर ये आ गया भाई देखिए 845, और 845 को डिवाइड करेंगे इनके योग से तो 32 और 26 हो जाएंगे अट्ठावन, अट्ठावन पॉइंट पाँच। तो देखिए भाग अट्ठावन पॉइंट पाँच, और देखिए ये आ गया चौदह दशमलव चार चार, तो ये चौदह दशमलव चार चार सेंटीमीटर। तो दूसरे में इसी तरह मैं लिख देता हूँ चौदह दशमलव चार चार सेंटीमीटर। इसी तरह हम तीसरे के लिए, चौथे के लिए और पांचवें के लिए ज्ञात कर लेंगे। मैं शीघ्रता के लिए वीडियो को पॉज कर रहा हूं और ज्ञात करके इस कॉलम में लिख रहा हूं।
तो देखिए मैंने अब एफ थ्री, एफ फोर और एफ फाइव को निकाल लिया है, जो क्रम से चौदह दशमलव चार दो, चौदह दशमलव चार और चौदह दशमलव पाँच दो सेंटीमीटर प्राप्त हुई है और इनके मानों को मैंने इनके कॉलम में भी लिख दिया है। अब हम क्या निकालेंगे, एवरेज। तो देखिए एवरेज अर्थात माध्य, तो एवरेज एफ अर्थात उत्तल लेंस की जो फोकस दूरी का माध्य है वो कैसे निकालेंगे भाई, F one, F two, F three, F four, F five को जोड़ेंगे, F one plus F two plus F three plus F four plus F five और पाँच का भाग दे देंगे भाई। तो आप देखिए जोड़ना पड़ेगा हमें चौदह दशमलव तीन आठ प्लस चौदह दशमलव चार चार प्लस चौदह दशमलव चार दो प्लस चौदह दशमलव चार प्लस चौदह दशमलव पाँच दो और बटे पाँच। ठीक है सर, आप देखिए इनको मैं जोड़ लेता हूँ। देखिए हाँ, तो चौदह दशमलव तीन आठ प्लस चौदह दशमलव चार चार प्लस चौदह दशमलव चार दो प्लस चौदह दशमलव चार प्लस चौदह दशमलव पाँच दो और ये बराबर आ जाएगा भाई देखिए बहत्तर दशमलव एक छः और बटे पाँच, और इसको पाँच से भाग दे देते हैं तो बराबर ये आ गया भाई देखिए चौदह दशमलव चार तीन सेंटीमीटर। तो जो एवरेज फोकस दूरी हमें प्राप्त हुई है उत्तल लेंस की, वो प्राप्त हुई है चौदह दशमलव चार तीन सेंटीमीटर। अब हम ग्राफ बनाते हैं किसमें, यू और वी में, और देखते हैं कि ग्राफ से फोकस दूरी कितनी आती है। देखिए ग्राफ बनाने के लिए सबसे पहले उपयुक्त पैमाना मानना होता है, और जैसा मैंने आपको बताया था U तथा V दोनों के लिए हमें एक ही पैमाना मानना पड़ेगा। और मैं U अर्थात वस्तु की दूरी को ले रहा हूँ x अक्ष पर और प्रतिबिंब की दूरी को ले रहा हूँ y अक्ष पर, और मैं दोनों के लिए x तथा y अक्ष पर एक बड़ा खाना बराबर चार सेंटीमीटर मान रहा हूँ। ठीक है, एक बड़े खाने में दस छोटे खाने होते हैं, इसलिए पांच छोटे खाने का मान कितना हो जाएगा, दो सेंटीमीटर। आप ध्यान रखना। अब देखिए u को पहले अंकित करते हैं, u का सबसे कम मान बाईस है और अधिकतम अड़तीस है। तो आप देखिए अब पहले u को अंकित करते हैं इस तरह से। तो सबसे पहले आप u पे ध्यान रखिए, कंसंट्रेशन करिए। U बाईस, बाईस कहाँ होगा देखिए ये सोलह हैं, यहाँ कितने होंगे? बीस, ठीक है, और बीस तो यहाँ आ गए, और चौबीस ये यहाँ है, तो इनके बीच में क्या आ जाएगा? बाईस, तो देखिए यहाँ बाईस आ जाएगा, ठीक है, आगे नहीं समझ में। अब छब्बीस कहाँ होगा? देखिए यहाँ चौबीस है, यहाँ अट्ठाईस, तो छब्बीस इस जगह पर आ जाएगा, ये छब्बीस आ गए। अब देखिए फिर अगला कितना है? तीस। अब तीस के लिए देखिए ये छब्बीस तो यहाँ यहाँ अट्ठाईस और ये दो तीस, ये तीस आ गए, ये बत्तीस है। फिर अगला चाहिए मैं चौंतीस, तो चौंतीस इस जगह आ जाएंगे भाई, और फिर चाहिए अड़तीस, तो अड़तीस इस जगह आ जाएंगे। बहुत सावधानी से आप इनका अंकन करेंगे। अब देखिए अब V के लिए आप इसी तरह से देखिए V का मान क्या है भाई, आप केवल इस कॉलम पर ध्यान दीजिए। देखिए सबसे पहले सबसे कम मान है तेईस पॉइंट पाँच। अब देखिए तेईस पॉइंट पाँच लगभग चौबीस, तो आप यहां मान लीजिए, ठीक है, तो ये तेईस पॉइंट पाँच ये हो जाएगा, लगभग चौबीस है, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। फिर है पच्चीस, तो देखिए यहाँ चौबीस है, यहाँ हो जाएगा छब्बीस, तो बीच में आप ध्यान रखें इस बात का, ये चौबीस है, यहाँ कितना हो जाएगा अट्ठाईस, ठीक है, तो ये कहाँ यहाँ हो जाएगा छब्बीस, और छब्बीस तो इस जगह और चौबीस इस जगह, तो इनके बीच में क्या आ जाएगा पच्चीस, तो ये पच्चीस आ जाएगा और ये तेईस पॉइंट पाँच है ही, ठीक है भाई, ध्यान रखना। अब कितना चाहिए सत्ताईस पॉइंट आठ, तो इस जगह पर क्या थे चौबीस और चार अट्ठाईस, सत्ताईस पॉइंट आठ बराबर लगभग अट्ठाईस के हैं, तो ठीक है इस जगह आ जाएगा सत्ताईस पॉइंट आठ। आपको इतना तो छूट लेनी ही पड़ेगी, सत्ताईस पॉइंट आठ लगभग अट्ठाईस के बराबर है, ठीक है। अब देखिए अगला है बत्तीस पॉइंट पाँच, तो देखिए इस जगह पर बत्तीस है, अब पॉइंट पाँच के लिए थोड़ा सा एक थोड़ा सा ऊपर रख लेते हैं। अब देखिए यहां बत्तीस पॉइंट पाँच मैंने लिख दिया, अब इकतालीस पॉइंट पाँच, देखिए चालीस यहाँ है, तो अब सोचिए एक खाने के लिए इकतालीस पॉइंट पाँच और चाहिए, तो मतलब एक दशमलव पाँच सेंटीमीटर के लिए कितना चलना पड़ेगा आप सोचिए। दस छोटे खाने एक बराबर चार सेंटीमीटर, अर्थात एक सेंटीमीटर के लिए दो दशमलव पाँच खाने, ठीक है, तो डेढ़ के लिए कितना चलना चल पड़ेगा लगभग तीन खाने, तो यहां से तीन खाने और गिन लूंगा तो तीन खाने यहां हो जाएंगे, तो ये हो जाएगा इकतालीस पॉइंट पाँच। अब देखिए संगत मानों के हिसाब से देखेंगे, देखिए बाईस के लिए v का मान कितना था इकतालीस पॉइंट पाँच, समझ में आई ना। जब u का मान बाईस था तो v का मान इकतालीस पॉइंट पाँच था। देखिए बाईस के लिए इकतालीस पॉइंट पाँच, तो देखिए बाईस वाली लाइन से सीधे मैं चलूंगा, ये बाईस वाली लाइन है, इसको पकड़िए और इकतालीस पॉइंट पाँच की सीध तक पहुंचिए। मैंने यहाँ बिंदु लगा दिया, ठीक है। इनको बहुत ढंग से अंकित करना है आपको। अब देखिए आगे चलिए भाई, 26 के लिए जब u का मान 26 था तो v का मान 32.5 था। तो देखिए 26 वाली लाइन से चलिए और 32.5 की सीध में पहुंचिए तो ये 32 यहाँ हो गया, 32.5। बहुत सावधानी से लगाना है, ठीक है। अब देखिए 30 के लिए 27.8, तो 30 वाली लाइन से चलता हूं मैं, ये 30 वाली लाइन मैंने पकड़ रखी है, देखिए 27.8 और देखिए ये 28 वाली लाइन है और इससे जस्ट थोड़ा सा ये 27.8 हो गए। अब देखिए चौंतीस, थर्टी फोर के संगत 25 है मान, देखिए 34, ये 34 है भाई, 34 के संगत 25 कहाँ है भाई, ये 24 है, उससे तीन छोटे खाने और ये हो गया भाई। अब 38 के लिए कितना है, 23.5, तो 38 जब मान है u का तो 23.5 अर्थात लगभग 24 के बराबर, और 24 देखिए ये है, तो ये सीधी लाइन आ रही है भाई और इस जगह, तो ये बिंदु मैंने अंकित कर दी। अब ध्यान क्या रखना है हमें कि भाई इनको स्केल की सहायता से नहीं मिलाना है, इनको निष्कोण भाव से मिलाना है, अर्थात कोण नहीं बने ऐसी आपको स्थिति रखनी है। तो देखिए अब मैं सावधानी पूर्वक प्रयास करता हूं, अगर कोई गलती होगी तो दोबारा आपको बना के बता देंगे। देखिए इनको कैसे बनाते हैं, ग्राफ को ढंग से मिलाना है आपको, देखिए बहुत सावधानी पूर्वक इस तरह से मिलाना है, स्केल से नहीं मिलाना है, ठीक है भाई, इस तरह से प्राप्त। और अब इसको सीधे जिसे अति परवलय लगे, ठीक है भाई, और ये भी अब देखिए बिल्कुल अतिपरवलय लग रहा है और ये ग्राफ बन गया। अब आपको पता है कि कैसे निकालते हैं एफ का मान, ठीक है, एफ का मान कैसे निकालते हैं आपको याद है, मूल बिंदु से। देखिए ये मूल बिंदु है और मूल बिंदु से 45 डिग्री का कोण बनाते हुए हमें एक रेखा खींचनी है। अब देखिए आप चांदी की सहायता से बनाइए या फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं, देखिए यहाँ 90 डिग्री का कोण है, यहाँ इस जगह जीरो है, तो इसका बीच कहाँ होगा, ये होगा। इस बिंदु को मिलाते हुए रेखा खींच देते हैं हम, ठीक है भाई। तो आप इस हिसाब से निकाल लीजिए। तो देखिए भाई अब मैं स्केल लेता हूं, तो देखिए ग्राफ अतिपरवलयाकार प्राप्त हो गया है। अब फोकस दूरी ज्ञात करने के लिए जैसा मैंने सूत्र और सिद्धांत के समय आपको बताया था, मूल बिंदु से 45 डिग्री का कोण बनाना है। तो देखिए मूल बिंदु पर मैं अब चांदे को रख लेता हूं प्रोटेक्टर, और अब 45 डिग्री का कोण बनाने के लिए देखिए ये 40 है और ये 50 है, ये मध्य बिंदु हुआ। तो यहाँ से मैं एक रेखा खींच देता हूँ। देखिए 45 डिग्री का कोण बनाते हुए आप प्रकार और पटरी की सहायता से भी बना सकते हैं। तो देखिए ये जो रेखा है मूल बिंदु से 45 डिग्री का कोण बनाते हुए मैंने खींची है भाई, 45 डिग्री का कोण बनाते हुए। अब ये जहां प्रतिच्छेद करेगी इस ग्राफ को, ठीक है, उस बिंदु के जो निर्देशांक होंगे वो 2f और 2f होंगे, अर्थात 2f और 2f। इसका मतलब क्या है, एक्स अक्ष पर मैं यहां से लंब डालूं, एक्स अक्ष पर लंब डाल दीजिए भाई, देखिए, और इससे वाई अक्ष पर भी लंब डालिए। तो ये अगर मैं P मान लेता हूं और ये अगर मैं Q मानूं तो आपको पता ही है कि OP बराबर 2F होगा। इसी तरह OQ भी किसके बराबर होगा, 2F। इसका मतलब अगर मुझे उस उत्तल लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करनी है तो OP या OQ का आधा कर दूंगा, तो F बराबर क्या होगा भाई, OP बटे दो। तो OP का मान कितना है देखिए, O 0 है, P पर देखिए आप, ये बिंदु P है, तो देखिए 26 यहाँ है, इस बिंदु पर 28 होंगे और दो छोटे खाने और हैं, इसका मतलब लगभग ये हो जाएगा पॉइंट आठ या एक के लगभग, तो 28 या 29 के लगभग, ये 29 हुआ, सीधी सी बात है, क्योंकि ढाई खाने बराबर क्या है, 2.5 खाने बराबर एक होता है, और ये दो खाने हैं, तो आप इसको अट्ठाईस पॉइंट आठ मानिए या 29 मानिए। चलो मैं इसको 29 मान लेता हूं, तो 29 बटे दो, इसका मतलब इससे 14.5 सेंटीमीटर प्राप्त हुई फोकस दूरी, ठीक है। इसी तरह इससे भी निकाल के देख लेते हैं, F बराबर क्या होगा, ओ क्यू बटे दो, ठीक है। अब ओ क्यू को देख लीजिए, देखिए Q कहाँ है, देखिए 27.8 है यहाँ, अर्थात ये 28 थी, 28 से दो खाने वही, तो 28 से दो खाने, इसका मतलब इसको भी 29 मान सकते हैं, ठीक है। तो ये 29 बटे दो बराबर ये भी कितना हुआ, 14.5 सेंटीमीटर। इसका मतलब दोनों से ही OP से निकालें या OQ से निकालें, उत्तल लेंस की फोकस दूरी 14.5 सेंटीमीटर प्राप्त हो रही है। तो देखिए अब यहां आप आ जाइए, सूत्र से हमने जब एवरेज निकाला था चौदह दशमलव चार तीन, ग्राफ से जब निकाला है चौदह दशमलव पाँच, ठीक है, और इसकी जो अनुमानित फोकस दूरी थी वो कितनी थी, चौदह दशमलव पाँच। अतः हम कह सकते हैं कि इस दिए गए उत्तल लेंस की फोकस दूरी कितनी है, चौदह दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। तो भाई तो अब क्या लिख सकते हैं हम परिणाम के रूप में, परिणाम कैसे लिखेंगे, रिजल्ट के रूप में कि दिए गए उत्तल लेंस की फोकस दूरी, दिए गए उत्तल लेंस की फोकस दूरी, focal lens length of given convex lens is, किससे, ग्राफ से, U और V के ग्राफ से कितनी प्राप्त हुई है, चौदह दशमलव पाँच सेंटीमीटर प्राप्त हुई है। अब इसके लिए आपको अंत में एक नंबर के लिए सावधानी भी लिखनी पड़ती है, आप दो या तीन सावधानी लिखते हैं इसके लिए। ध्यान रखें भाई कि इसके लिए जो मुख्य सावधानी क्या रखनी है कि जो ये सूत्र है वो पतले लेंसों के लिए प्रयुक्त होता है, बड़े या थिकर लेंसों के लिए उपयुक्त नहीं है ये सूत्र। दूसरा कि आप जब परीक्षण लेते हैं तो ध्यान रखें कि बिंब पिन और प्रतिबिंब पिन बिल्कुल एक दूसरे से सटी हुई होनी चाहिए और गर्दन को बाएं दाएं जब हम करते हैं तो वो उनके बीच में विस्थापन उत्पन्न नहीं होना चाहिए, अर्थात वो हमेशा सटी रहनी चाहिए, चाहे हम गर्दन को बाएं दाएं कुछ भी करें। और प्रकाशीय बेंच को भी आप सही ढंग से संतुलन, मतलब उसको बिल्कुल लेवल में रखें। और जब भी आप प्रेक्षण लें आप प्रतिबिंब पिन से 25 सेंटीमीटर अर्थात स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर रहें। इन सावधानियों को अगर आप रखेंगे तो आप त्रुटि रहित इस प्रयोग को कर पाएंगे। धन्यवाद।